हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी WhatsApp पे deleted message को देखना चाहते हैं क्या आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp पे delete हो गया message को हम कैसे देख सकते हैं तो फिर यह video देखते रहिए Hello, Namaste मेरा नाम है Sanoj चलिए इसे देखने के लिए चलते हम अपने phone पे तो यहाँ पे अब हम अपने WhatsApp पे हैं और यहाँ पे मैं आपको आज live करके दिखाऊंगा कि किस तरह से जो message है वो delete होता है और कैसे हम इसे recover कर सकते हैं कैसे deleted message को हम देख सकते हैं तो यह एक मेरा WhatsApp है यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पे हम message भेजेंगे और यहाँ पे यह एक मेरा दूसरा WhatsApp है इस से हम इस पे message भेजेंगे और फिर delete करेंगे चलिए तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे देख लेते हैं message भेज के यहाँ पे मैं hello भेजता हूँ hello भेजा यहाँ पे आप देख सकते हैं hello यहाँ पे आ गया तो अब यहाँ पे हम test करते हैं चलिए तो इसके लिए deleted message को देखने के लिए सबसे पहले तो आपको एक application install करना परेगा इसका नाम है anti delete यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका link में description में दिया हुआ है तो वहाँ से आप इसे click करके install कर सकते हैं install करने के बाद सबसे पहले इसे open करिए इसमें एक setting होता है तो open करने के बाद यहाँ पर में जो यह button दिया हुआ है यहाँ से इसे enable करना है allow and then यहाँ पर आपको application select करना है and allow करना है अब back आते हैं अब यहाँ पर adds भी आते हैं तो एक add आएगा then अब यहाँ से दूबारा से इसे allow कर देख अब यह green हो गया मतलब यह service जो है वो अब running में है अब यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं करना है अब आपको दिखाते हैं कि किस तरह से message delete जो है वो हम देख सकते हैं card देते हैं अब यहाँ पर कोई भी message जैसे मैं hello hi जैसे हो यह देख सकते हैं तीन message मैंने भेज दिया है तीन message यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनो message आ गया देखूंगा नहीं पहले मैं इसे delete कर देता हूँ तीनो message delete delete for everyone then delete हो गया अब यहाँ पर इस WhatsApp पर जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं message जो है वो delete हो गया है then अब हमारा जो message है वो delete नहीं होगा है actually में यह recover हो सकता है मेरा यह मतलब जो मेरा message है वो अब save हो गया है application पर जाएंगे anti-delete application पर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे message जो है वो इस तरह से save होते जाएगा कोई भी message कहीं से भी आएगा message जो है वो delete नहीं होगा यहाँ पर save हो जाएगा whatsapp में deleted बताएगा लेकिन यहाँ पर save हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं number, date and time सारा दिखा रहा है message क्या था सारे message जो है वो अलग-अलग यहाँ पर save होआ है date and time के साथ दिखा रहा है तो यहाँ से आप जो है deleted message को बरही असानी से देख सकते हैं इस तरह से whatsapp से related मैंने और भी बहुत सारे वीडियो बनाय हुए हैं आप हमारे चानल पर जाके line वे line सारे वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो में बस इतना है तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को whatsapp पे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हर बार की तरह इस बार भी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद